नमस्कार मित्रों और मेरे प्रिय छात्रों, आज हम कक्षा सातवीं के विषय विज्ञान पाठ सातवां गति और गति बल और कार्य के स्वाध्याय को कैसे करना है उसको हल करने हेतु उपस्थित हैं। सबसे पहले देखते हैं रिक्त स्थानों में उचित विकल्प लिखो। बहुत सारे उचित विकल्प यहाँ दिए दिए गए विकल्प दिए गए हैं, उनमें से चुनकर लिखना है। कोई भी पिंड समय के अनुपात में दूरी तय करता है तो उस पिंड की चाल एक समान होती है। ये एक समान, यहाँ पे एक समान। यदि कोई पिंड एक समान वेग से गतिशील हो तो उसका त्वरण शून्य होता है। चाल, यहाँ पे पहले ही रिक्त स्थान है, चाल अदिश राशि है। वेग का अर्थ है निश्चित दिशा में इकाई समय में पिंड द्वारा तय की गई दूरी, ये वेग है। दूसरा प्रश्न है, उसका उत्तर समीर और सचिन द्वारा ए से ई तक तय की गई प्रत्यक्ष दूरी तीन धन चार धन पाँच धन तीन बराबर पंद्रह किलोमीटर, माने प्रत्यक्ष तय की गई दूरी पंद्रह किलोमीटर और ए से ई के बीच विस्थापन तीन धन तीन धन तीन बराबर नौ किलोमीटर है, तो ये विस्थापन हो गया। चाल का सूत्र है दूरी, चाल बराबर दूरी बटा समय, दूरी यानी प्रत्यक्ष दूरी बटा समय। प्रत्यक्ष दूरी उसने तय की गई थी पंद्रह किलोमीटर और एक घंटे में, तो इसकी चाल हो गई पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा। और वेग हो गया विस्थापन बटे समय, विस्थापन कितना हुआ था, नौ किलोमीटर विस्थापन हुआ था, तो नौ बटा एक घंटा यानी नौ किलोमीटर प्रति घंटा। तीसरा प्रश्न है, ए समूह ए के शब्दों की योग्य जोड़ी समूह बी तथा सी के शब्दों को चयन करके बनाइए। ये प्रश्न है जो किताब में हमें दिया गया है, बुक में ये प्रश्न दिए गए हैं। इसका उत्तर इस प्रकार से है, कार्य का जूल है, कार्य की इकाई जूल है, उसको अर्ग में भी लिखा जाता है। बल की इकाई न्यूटन है, उसको डाइन में भी लिखा जाता है। विस्थापन मीटर और सेंटीमीटर दोनों में होता है, इसलिए इस प्रकार से हमारा ये उत्तर है। अब हम देखते हैं चौथा प्रश्न, तार पर कोई पक्षी बैठा हुआ है और उड़कर वो वापस आ जाता है, तो उसके द्वारा तय की गई प्रत्यक्ष दूरी, मतलब पक्षी कहीं से भी उड़कर वहाँ पे आ गया है, तो उसमें होने वाला जो विस्थापन है, जितनी अधिकतम दूरी, सीधी दूरी पक्षी द्वारा तय की गई जो सीधी दूरी है वो विस्थापन है में अंतर होता है, और सीधी दूरी और विस्थापन में अंतर होता है। जैसे मान लो कोई पक्षी यहाँ से उड़ा और यहाँ से उड़ के यहाँ से उड़ते हुए इधर गया, इधर से उड़ते हुए इधर गया, यहाँ से उड़ते हुए यहाँ पर, फिर ये उड़ते हुए यहाँ तक, यहाँ से ऐसे आ, आ रहा है, समझ लो ये उसकी जो ये विस्थापन हुआ उसका, ये उसका विस्थापन है, यहाँ से यहाँ तक ये जो विस्थापन हुआ, लेकिन ये जो उसके द्वारा तय की गई दूरी है ये उसकी प्रत्यक्ष दूरी मानी जाती है। उड़कर गया होगा और वापस आने में उसकी दूरी उसकी प्रत्यक्ष दूरी होगी। अभी पांचवा प्रश्न देखते हैं, इसमें विभिन्न मुद्दे दिए गए, मुद्दों के बारे में लिखना है, जैसे बल, कार्य, विस्थापन, वेग और त्वरण के बारे में।
दूरी के बारे में। बल क्या है? किसी पिंड पर बल कार्यरत न हो तो उस पिंड के वेग में परिवर्तन नहीं होता, अर्थात पिंड में त्वरण उत्पन्न नहीं होता। इसका अर्थ है कि यदि बल न लगाया जाए तो पिंड यदि स्थिर है तो स्थिर रहेगा और गतिशील है तो वह एक गति, वह एक समान वेग से और दिशा में अविरल गतिशील रहेगा। ये बल है, बल नहीं रहेगा तो कोई भी पिंड गतिशील नहीं रहेगा। कार्य, कार्य क्या है? बल के द्वारा किया गया कार्य, बल के द्वारा ही कार्य किया जाता है, जिसको डब्लू द्वारा दिखाते हैं। पिंड पर लगाया गया बल यानी फोर्स गुणे बल की दिशा में होने वाला पिंड का विस्थापन, ये हुआ डब्लू बराबर कार्य बराबर एफ गुणे एस। विस्थापन किसी वस्तु को एक समान एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने में जितनी दूरी तय की गई वही उस वस्तु का विस्थापन है। वेग क्या होता है? इकाई समय में किसी निश्चित दिशा में वस्तु द्वारा तय की गई दूरी को वेग कहते हैं। वेग का सूत्र है वेग बराबर विस्थापन बटे विस्थापन के लिए लगा समय। त्वरण, त्वरण किसे कहते हैं? वेग में किसी वक्त कोई वस्तु गतिशील है और उसके वेग में परिवर्तन हो गया तो वेग में होने वाला परिवर्तन बटा परिवर्तन के लिए लगा समय वो त्वरण कहलाता है। गतिशील वस्तु के वेग में परिवर्तन को त्वरण कहते हैं। दूरी, किसी पिंड द्वारा प्रत्यक्ष तय की गई दूरी जैसे ए से बी, बी से सी, सी से डी और डी से ई तक, जैसे यहाँ ए से बी, बी से सी, सी से डी, डी से ई तक, ये जो पूरी है उसकी दूरी है और यहाँ से यहाँ तक जो सीधी दूरी है यह विस्थापन कही जाएगी। त्वरण, वेग में परिवर्तन। अब यहाँ पे छठा प्रश्न है, उसका उत्तर हम ऐसे करेंगे। त्वरण ज्ञात करना है यहाँ पे कि वेग में परिवर्तन, त्वरण का सूत्र है वेग में परिवर्तन बटा परिवर्तन के लिए लगा समय। पहले गेंद की चाल दो सेंटीमीटर पर सेकंड की थी, बाद में उसकी चाल चेंज हो जाती, बदल जाती है, चार सेंटीमीटर पर सेकंड हो जाती है, तो उसमें बदलाव आया, उसकी, उसके वेग में बदलाव आया, उसकी वेग में बदलाव कितना हुआ? वेग में हुआ परिवर्तन, चार में से दो घटा दिया बराबर दो। अब ये त्वरण का सूत्र है, दो सेंटीमीटर बदलाव हुआ और उसको, उसको परिवर्तन के लिए लगा समय कितना हुआ? दो सेकेंड। तो इस तरह से इसको त्वरण, त्वरण का सूत्र है वेग में परिवर्तन। तो यहाँ वेग में परिवर्तन हमने निकाला, चार में से दो गए दो, दो सेंटीमीटर पर सेकेंड ये परिवर्तन हुआ और उस, उस वहाँ से वहाँ तक तय की गई दूरी तय की गई लगा समय दो सेकेंड है। तो इस प्रकार से दो से दो चला गया तो एक सेकेंड पर सेकेंड उसका त्वरण होता है। अभी अगला प्रश्न है सातवां अ और ये है सातवां ब। कार्य फोर्स यानी कार्य बराबर बल गुणे विस्थापन, बल गुणे विस्थापन ये सौ एक हज़ार था और विस्थापन हुआ इतना मीटर, तो इतनी जूल का कार्य हुआ। इस तरह ये सूत्र के आधार पर कार्य बराबर एफ गुणे एस, कार्य को एफ भी कहा Work डब्लू कहा जाता है, Work डब्लू बराबर एफ गुणे एस। यहाँ दो न्यूटन बल लगाया और विस्थापन हुआ पचास मीटर, तो इसका हो गया सौ जूल इसका कार्य हुआ, दो गुणे पचास, और यहाँ पे एक हज़ार जूल था, एक हज़ार में दस का गुणा किया तो ये सर ये जूल और ये इतना ये जूल। इस प्रकार से ये अपना सातवें पाठ का स्वाध्याय समाप्त होता है। धन्यवाद।